नमस्कार साथियों और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात करेंगे Indian polity test series number 18, भारत का संविधान भाग चार के मूल या मौलिक कर्तव्य, टॉप 50 क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं। प्यारे विद्यार्थियों, एक बार इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, हो जाइए तैयार। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने, पढ़ो और इसका आंसर बताओ क्या होगा। भारतीय संविधान में मूल या मौलिक कर्तव्य किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़े गए? ए बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, बी चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, सी छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा, डी बावनवें संविधान संशोधन द्वारा। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। आज वाली प्रश्नोत्तरी आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण जाए प्यारे विद्यार्थियों। पाँच सेकंड का समय है, बताओ इसका आंसर क्या होगा। आज वाले टॉप पचास क्वेश्चन है अति महत्वपूर्ण। इसका आंसर होगा ए बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय संविधान के अंदर मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था। इसे जरूर ध्यान में रखना। क्वेश्चन नंबर दो, मूल या मौलिक कर्तव्यों का भारतीय संविधान के किस भाग में उल्लेख है? ए भाग तीन में, बी भाग चार क में, सी भाग चार में, डी भाग पांच क में। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, और याद रखना जिंदगी में इतनी शिद्दत से निभाओ अपना किरदार के पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे। गौर करो साथियों, अति महत्वपूर्ण बात है ये, नोट कर लो। इसका आंसर बनेगा बी भाग चार क में, या फिर ए भी आ सकता है कैपिटल। इस बात को भी नोट कर लेना, ये क्वेश्चन बहुत बार आया है। क्वेश्चन नंबर तीन, भारतीय संविधान के भाग चार क का शीर्षक है। ए मूल अधिकार और मूल कर्तव्य, बी मूल या मौलिक कर्तव्य, सी राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्य, डी मूल कर्तव्य। बताओ भारतीय संविधान के अंदर भाग चार क का शीर्षक क्या है, टाइटल क्या है, मूल शब्द क्या है भारतीय संविधान के अंदर, ये बताना है साथियों। बताओ क्वेश्चन आज एक से बढ़कर के एक है, मजे आ जाएंगे। इसका आंसर होगा डी मूल कर्तव्य ही नाम है, मूल या मौलिक नहीं है। हाँ, हम कहते हैं बोलचाल में, वो अलग बात है, FUNDAMENTAL DUTIES. Question number चार, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान के भाग चार क के किस अनुच्छेद में जोड़ा गया? ए अनुच्छेद पचास क में, बी अनुच्छेद पचास में, सी अनुच्छेद इक्यावन क में, डी अनुच्छेद इक्यावन में। बताओ साथियों, और याद रखना समय, विश्वास और सम्मान यह ऐसे पक्षी हैं जो उड़ जाए तो वापस नहीं आते, तो इसलिए समय, विश्वास और सम्मान को कभी मत जाने देना।
इसका आंसर होगा सी, अनुच्छेद इक्यावन क में, या फिर इक्यावन ए भी आ सकता है कैपिटल। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर पांच, भारतीय संविधान में उपबंधित मूल कर्तव्यों को प्राप्त नहीं है। ए कानूनी अनुशक्ति, बी राजनीतिक अनुशक्ति, सी सामाजिक अनुशक्ति, डी नैतिक अनुशक्ति। बताओ साथियों, मैं खुद से नहीं हारा तो इस दुनिया की क्या औकात है जो मुझे हारा पाएगी। ध्यान दो इस बात पे, दुनिया नहीं हरा सकती जब तक आप खुद से नहीं हारोगे। अपने पे विश्वास रखो। इसका आंसर होगा ए, कानूनी अनुशक्ति प्राप्त नहीं है और तीनों अनुशक्ति मूल कर्तव्यों को प्राप्त है। नोट कर लेना, राजनीतिक, सामाजिक, नैतिक अनुशक्ति होती है लेकिन कानूनी नहीं। क्वेश्चन नंबर छह, किस समिति ने भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को समाविष्ट करने की स्तुति की है, जोड़ने की बात की है? ए तेज बहादुर सप्रू समिति ने, बी संविधान समीक्षा आयोग समिति ने, सी सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने, डी के राधाकृष्णन समिति ने। बताओ, पांच सेकंड का समय आपके पास, बता दो प्यारे विद्यार्थियों आज वाले क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं आपको। इसका आंसर होगा सी, सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने स्तुति की थी, अनुशंसा की थी, सिफारिश तभी जोड़े गए थे मूल कर्तव्य भारतीय संविधान में। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सात, संविधान में कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? ए भारत की एकता व अखंडता की रक्षा करना, बी सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना, सी सार्वजनिक सोच विकसित करना, डी राष्ट्रीय महत्व स्मारकों की रक्षा करना। बताओ साथियों, कुछ सवालों के जवाब सिर्फ वक्त ही देता है और यकीन मानिए वक्त के दिए जवाब अक्सर लाजवाब ही होते हैं। तो समय का इंतजार करो और ऐसा जवाब दो जो सभी दुनिया देखती रह जाए। साथियों, इसका आंसर होगा डी, राष्ट्रीय महत्व स्मारकों की रक्षा करना। यह हमारा मौलिक कर्तव्य नहीं है, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व में है, अनुच्छेद उनचास। क्वेश्चन नंबर आठ, संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्र ध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें, ये भारत के प्रत्येक नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। बता दो साथियों, मैंने कहा था ना कि ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, इसलिए आपके मूल कर्तव्य तैयार होने चाहिए। ठीक है, ठीक है, ठीक है, बताओ इसका आंसर क्या होगा?
इसका आंसर होगा ए, पहला ही मूल कर्तव्य संविधान का पालन करें, अनुच्छेद इक्यावन क ए या फिर एक क, ये भी नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर नौ, भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर किस धारा के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़े गए थे? ए धारा दस के द्वारा, बी धारा ग्यारह के द्वारा, सी धारा आठ के द्वारा, डी धारा दो के द्वारा। बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है अंदरूनी। अगर आपने धारा भी तैयार की हो तो आज वाले क्वेश्चन बता दो कैसे लग रहे हैं, मजे आ रहे हैं ना आज क्वेश्चन करके? अंत तक देखना, क्वेश्चनों का अंत में लेवल बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर होगा बी, धारा ग्यारह के द्वारा। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की कौन सी धारा थी? ग्यारह धारा थी, उसके द्वारा जोड़े गए थे मूल कर्तव्य संविधान में। क्वेश्चन नंबर दस, मौलिक कर्तव्य से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। एक नंबर, मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान के सदा अंग रहे। दो नंबर, मौलिक कर्तव्य संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए। तीन नंबर, मौलिक कर्तव्य सभी नागरिकों के लिए अधिदेशात्मक है। ए केवल कथन एक सही है, बी केवल कथन दो सही है, सी एक और दो सही है, डी तीनों कथन सही है। बताओ साथियों, सोचो, समझो, अच्छी प्रकार से पढ़ो और उसके बाद में आंसर दो, अपना मूल्यांकन करो साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कभी भी असफल भी हो जाओ ना तो हमेशा ध्यान रखना जीवन में कि फिर से प्रयास करने से कभी मत हारना, कभी मत घबराना, क्योंकि इस बार शुरुआत सुनने से नहीं अनुभव से होगी, इसलिए इस बार जीत हमारी पक्की होगी। इसका आंसर होगा बी, केवल कथन दो सही है। मौलिक कर्तव्य संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए थे, चाहे आप कहोगे बयालीसवें संशोधन और उसके बाद में ग्यारहवां छियासीवें संशोधन के द्वारा, दोनों गलत है। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत के संविधान में दिए गए मूल कर्तव्य, एक ए सभी नागरिकों के लिए, बी सभी व्यक्तियों के लिए, सी केवल गैर नागरिकों के लिए, डी केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए। बताओ साथियों, भारत के संविधान में दिए गए मूल कर्तव्य बताओ इनमें से। और याद रखना, तुम्हें अपनी लड़ाई खुद ही लड़नी पड़ेगी, लोग सिर्फ अपना ज्ञान देंगे, साथ नहीं देंगे, खुद ही मेहनत करनी होगी साथियों।
इसका आंसर है ए, सभी नागरिकों के लिए है। ध्यान देना, भारत के संविधान में दिए गए मूल कर्तव्य केवल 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 नागरिकों के लिए। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? ए, संविधान का पालन करना, बी, देश की एकता तथा अखंडता की रक्षा करना, सी, अपने धर्म का पालन करना, डी, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना। बताओ साथियों, निम्न में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? अच्छी प्रकार से पढ़ो और उसके बाद में आंसर बताओ, अपना मूल्यांकन करो। ठीक है, पल्ले तो पढ़े है न, आज जरा क्वेश्चन है ना मजेदार, गजब और रोचक प्रश्नोत्तरी आज वाली। इसका आंसर होगा सी, अपने धर्म का पालन करना। ये हमारा मूल कर्तव्य नहीं है। ग्यारह मूल कर्तव्यों में कहीं पर भी धर्म का जिक्र नहीं किया गया है साथियों, नोट कर लो। क्वेश्चन नंबर तेरह, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजाए रखें और उनका पालन करें, ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? बता दो। ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। बताओ ना साथियों, इसका आंसर क्या होगा? मैंने कहा था ना कि ग्यारह मूल कर्तव्य तैयार कर लेना अच्छी प्रकार से, उस ट्रिक को याद करो कि कैसे बताई थी मैंने। बताओ ना इसका आंसर क्या होगा। बताओ साथियों, सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे? इसका आंसर होगा बी दूसरा। और ये अनुच्छेद भी तैयार कर लेना, अनुच्छेद इक्यावन क या फिर ए, और उसके अंदर भी बी छोटा और ख होगा, इसे भी साथ में तैयार करना। क्वेश्चन नंबर चौदह, मूल संविधान में भारतीय नागरिक को कितने मूल कर्तव्य प्रदान किए गए थे? ए सात, बी दस, सी ग्यारह, डी डबल जीरो, एक भी नहीं, शून्य। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, कोई इंसान हमेशा एक जैसा नहीं रहता, वक्त, हालात और लोग उसे बदलने पर मजबूर कर ही देते हैं। ध्यान दो इस बात पे, एक जैसा नहीं रहता इंसान कभी भी। बताओ इसका आंसर क्या होगा साथियों? इसका आंसर होगा डी डबल जीरो, शून्य, एक भी नहीं था मूल संविधान के अंदर भारतीय नागरिक का कर्तव्य, ये तो बाद में जोड़े उन्नीस सौ छिहत्तर में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय संविधान के भाग चार क या ए कह सकते हो, अनुच्छेद इक्यावन क या ए कह सकते हो, में भारतीय नागरिक के कर्तव्य में पहला कर्तव्य वर्णित है, उसमें कौन सा शब्द नहीं है? ए राष्ट्र ध्वज, राष्ट्रीय ध्वज, बी राष्ट्रगीत, सी राष्ट्रगान, डी संविधान। बताओ साथियों कौन सा शब्द नहीं है? ऐसे अंदरूनी क्वेश्चन निकलने की संभावना है। मैंने कहा ना कि पेपर सेटर प्रत्येक बार नया क्वेश्चन निकालता है, तो अब की बार आपको करना है। इसका आंसर बनेगा बी, राष्ट्रगीत शब्द नहीं है। संविधान का पालन भी है, राष्ट्रीय ध्वज भी है और राष्ट्रगान भी है, लेकिन राष्ट्रीय गीत नहीं। नोट कर लेना इस बात को। क्वेश्चन नंबर 16, भारतीय संविधान में 11वां मूल कर्तव्य कब जोड़ा गया? 11वां मूल कर्तव्य कब जोड़ा गया? ए 1976 में, बी 1978 में, सी 2002 में, डी 2003 में। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। बता दो कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, आ रहे हैं ना मजे आज वाली प्रश्नोत्तरी में प्रश्न करके। प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। इसका आंसर होगा सी 2002 में। छियासी में संविधान संशोधन 2002 में 11वां मूल कर्तव्य जोड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर 17, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा 10 मूल कर्तव्य भारतीय संविधान में जोड़े गए थे। भारतीय नागरिक के उस समय भारतीय नागरिक के जोड़े गए थे तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? A Fakhruddin Ali, B Morarji Desai, C Rajiv Gandhi, D Indira Gandhi. बताओ प्यारे विद्यार्थियों, और याद रखना जिंदगी में रिस्क लेने से कभी मत डरो, या तो जीत मिलेगी और हार भी गए तो सीख मिलेगी। इसका आंसर बनेगा डी इंदिरा गांधी थे उस समय भारत के प्रधानमंत्री 1976 के समय। क्वेश्चन नंबर 18, मूल कर्तव्यों की विधियां हैं। ए अनिवार्य, बी आदर्श, सी ऐच्छिक, डी बी और सी दोनों ही है। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, मूल कर्तव्यों की विधियां हैं, बताओ इसका आंसर क्या होगा? साथियों गौर करो क्वेश्चन पे, कंफ्यूज हो गए क्या? तैयारी की होगी आपने अच्छी प्रकार से। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, गौर करना प्यारे विद्यार्थियों। जिंदगी ने मुझे एक चीज सिखा दी, अपने आप में खुद खुश रहना और किसी से भी उम्मीद ना रखना, खुद पे विश्वास करो। इसका आंसर बनेगा डी, बी और सी दोनों। ध्यान दो साथियों, आदर्श और ऐच्छिक विधियां हैं, मूल कर्तव्य नोट कर लो। क्वेश्चन नंबर 19, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। बता दो साथियों, उस ट्रिक को याद करो तभी काम चलेगा। अपना मूल्यांकन करो। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसका आंसर होगा सी, तीसरा मूल कर्तव्य है। तीन ही तो है, प्रभुता, एकता और अखंडता, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। तैयार करो। और ये अनुच्छेद भी देख लेना, इक्यावन क का घ, क्वेश्चन नंबर बीस, मूल कर्तव्यों की प्रकृति है। ए सकारात्मक, बी नकारात्मक या निषेधात्मक, सी सकारात्मक और नकारात्मक दोनों, डी न सकारात्मक और ना ही नकारात्मक। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। आज वाले क्वेश्चन करके मजे आ रहे हैं ना, है ना, एक से बढ़कर के एक, इनसे बाहर नहीं आएगा मूल कर्तव्यों का कोई भी क्वेश्चन। इसका आंसर होगा ए सकारात्मक। मूल कर्तव्यों की प्रकृति है वो सकारात्मक है, बढ़िया बढ़िया आदेश है नागरिकों को करने के कर्तव्य हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, कौन सा बिंदु मौलिक कर्तव्य के अध्याय में सम्मिलित नहीं है? ए संविधान का अनुपालन करना, बी भारत की संप्रभुता एकता व अखंडता को बनाए रखना, सी मिश्रित संस्कृति संपन्न विरासत को सुरक्षित रखना, डी राष्ट्रपिता और अन्य स्वतंत्रता सेनानियों के संदेश को व्यवहार में लाना तथा प्रचारित करना। बताओ साथियों कौन सा बिंदु मौलिक कर्तव्य के अध्याय में सम्मिलित नहीं है? बता दो इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो शेयर कर दो एक बार। इसका आंसर बनेगा डी राष्ट्रपिता और अन्य स्वतंत्रता सेनानी के संदेश को व्यवहार में लाना तथा प्रचारित करना। ना जी ना, राष्ट्रपिता नाम नहीं है वहां पे, पार्टिकुलर किसी का नाम नहीं दिया। क्वेश्चन नंबर बाईस, भारतीय संविधान के अंदर ग्यारहवां मूल कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? ए बयालीसवें संशोधन द्वारा, बी छियासीवें संशोधन द्वारा, सी इक्यानवे संशोधन द्वारा, डी ए और बी दोनों द्वारा। बताओ साथियों कंफ्यूज हो रहे हो क्या? इसका उत्तर तो बता ही दोगे ना, बताओ बताओ बताओ। इसका आंसर होगा बी छियासीवें संशोधन द्वारा। ग्यारहवां पूछा है यहाँ पे, ग्यारह नहीं पूछे, अगर ग्यारह पूछा जाता तो डी बन जाता, ए और बी दोनों, लेकिन यहाँ केवल ग्यारहवां पूछा है इसलिए छियासीवां संशोधन होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें, यह भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए दूसरा, बी तीसरा, सी चौथा, डी पांचवा। बता दो साथियों, अति महत्वपूर्ण है, देश की रक्षा करें ये हमारा कौन सा मूल या मौलिक कर्तव्य है? बता दो। आज वाले क्वेश्चन कैसे लग रही हैं? भाग चार के मूल कर्तव्य। इसका आंसर बनेगा सी चौथा है, देश की रक्षा का चौका, बाउंड्री पार चार रन, और अनुच्छेद भी तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर चौबीस, मूल कर्तव्यों का समुच्चय सदैव अंग होता है। ए लोकतांत्रिक संविधान का, बी समाजवादी संविधान का, सी एकात्मक संविधान का, डी संघीय संविधान का। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? कंफ्यूज हो गए क्या? ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। मूल कर्तव्यों का समुच्चय सदैव अंग होता है।
बता दो। इसका आंसर बनेगा बी, समाजवादी संविधान का मूल कर्तव्य हमेशा अंग रहा है। नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से किस में देश की सेवा करने का उल्लेख है? एक प्रस्तावना में, दो मूल अधिकारों में, तीन राज्य के नीति तत्वों में, चार और मौलिक कर्तव्यों में। सही कूट बताइए। ए केवल चार में, बी दो तीन चार में, सी दो चार में, डी एक और चार में। बताओ निम्न में से किस में देश की रक्षा करने का उल्लेख है? गौर करो, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। याद रखना प्यारे विद्यार्थियों, जो सफर की शुरुआत करते हैं वो मंजिल को पाते हैं। ध्यान देना, वही मंजिल को प्राप्त करते हैं। ऐसा जरूर तैयार करना, सफर की शुरुआत तो करो मेरे प्यारे विद्यार्थियों। इसका आंसर होगा सी दो और चार। देखो कईयों ने केवल एक ही है, चार मौलिक कर्तव्य ना जी ना, मूल अधिकारों में भी है और मौलिक कर्तव्यों में भी है। कंफ्यूज हो गए क्या? अनुच्छेद तेईस दो में है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भारत के प्रत्येक नागरिक का ये कर्तव्य होगा कि वह प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार करे। ये भारतीय संविधान के इस अनुच्छेद में अनुच्छेद से संबंधित है। ए अनुच्छेद अड़तालीस ए से, बी ए और डी दोनों से, सी अनुच्छेद इक्यावन से, डी अनुच्छेद इक्यावन ए से। बताओ भारत के प्रत्येक नागरिक का ये कर्तव्य होगा कि वह प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार करे। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा हुआ भी है, बता दो। देखो मेरे प्यारे विद्यार्थी आज कंफ्यूज हो रहे हैं, सर आज कहां से ले आए ऐसे क्वेश्चन, सोच रहे हैं। इसका आंसर होगा डी अनुच्छेद इक्यावन ए में होगा। अनुच्छेद अड़तालीस ए में तो नागरिक का नहीं राज्य का कर्तव्य है, यहाँ नागरिक का कर्तव्य पूछा है तो अनुच्छेद इक्यावन ए होगा, गौर करना। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किस संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में मूल दायित्वों को जोड़ा गया? ए बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा, बी चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा, सी बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के द्वारा, डी इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? किस संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में मूल दायित्वों को जोड़ा गया? बता दो इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा ए बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। मूल दायित्व कह दो, मूल कर्तव्य कह दो, मौलिक कर्तव्य कह दो, FUNDAMENTAL DUTIES कह दो, एक ही बात है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, भारतीय संविधान में वर्णित मूल कर्तव्य के विषय में जो कथन सही है वह है, बताओ कौन सा? ए उल्लंघन पर संविधान द्वारा दंड की व्यवस्था है, बी उल्लंघन पर संसद द्वारा दंड की व्यवस्था है, सी मौलिक अधिकारों के समान मौलिक है, डी इन्हें क्रियान्वित करने की व्यवस्था संविधान के लेख द्वारा है। बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आज वाले क्वेश्चन बता दो कैसे लग रही हैं। मूल कर्तव्य से संबंधित 50 वेरी मोस्ट क्वेश्चन इसी में से आएंगे, अगर मूल कर्तव्य से क्वेश्चन आपके पेपर में आता है तो। इसका आंसर बनेगा बी, उल्लंघन पर संसद द्वारा दंड की व्यवस्था, याद रखना क्योंकि इसे राजनीतिक अनुशक्ति है। हाँ, न्यायालय अगर कानून से संबंधित है तो दंड देगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभावों से परे हो, ऐसी प्रथा का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध है। ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? बता दो साथियों। ए तीसरा, बी चौथा, सी पांचवा, डी छठा। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, वो ट्रिक याद करो तभी इन क्वेश्चनों को कर पाओगे। मैंने कहा था ना कि 11 मूल कर्तव्य तैयार कर लेना, करो अपना मूल्यांकन। बता दो आज वाली प्रश्नोत्तरी कैसी लग रही है, मजे आ रहे हैं ना प्यारे विद्यार्थियों। इसका आंसर बनेगा सी पांचवा। और ये अनुच्छेद भी तैयार कर लेना, इक्यावन के अड़े के अंदर है, या ई कह सकते हो छोटी। क्वेश्चन नंबर तीस, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के मूल कर्तव्य में क्रम से शब्द वर्णित है। एक नंबर मानववाद, दो नंबर सुधार की भावना, तीन नंबर वैज्ञानिक दृष्टिकोण, चार नंबर ज्ञान अर्जन। अब आपके पास ऑप्शन है, बताओ इनमें से सही कौन सा होगा। ए में है तीन दो एक चार, बी में है एक तीन दो चार, सी में है तीन एक चार दो, डी में तीन एक दो चार। बताओ साथियों, वैसे आप कहोगे सर यहाँ पे समय कम होता है, हम पेपर में कर देंगे, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों पेपर में करके आना, याद करके समझो इसको कैसे होगा। इसका आंसर बनेगा सी तीन एक चार दो। पहले वैज्ञानिक दृष्टिकोण आएगा, उसके बाद मानववाद आएगा, उसके बाद में ज्ञानार्जन, फिर सुधार की भावना, नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर इकतीस, कौन सा भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य नहीं है? ए संपत्ति सुरक्षा तथा हिंसा का परित्याग, बी भारत की एकता तथा अखंडता की रक्षा, सी संविधान के प्रति आस्था तथा उदार, डी धर्म निरपेक्षता। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। दर्द सबके एक से हैं मगर हौसले सबके अलग-अलग है। कोई हताश होकर बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है, तो हमें संघर्ष करके निखरना है। इसका आंसर होगा डी धर्म निरपेक्षता। मैंने कहा ना मूल कर्तव्य में कहीं पर भी धर्म की बात नहीं की गई है और तीनों वो मूल कर्तव्य हैं हमारे। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की धारा ग्यारह द्वारा मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए, ये अधिनियम प्रभावी या लागू कब किया गया? ए तीन जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर से, बी तीन जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर से, सी तीस दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर से, डी तीस दिसंबर उन्नीस सौ छिहत्तर से। बताओ प्रभावी कब हुआ? इसका आंसर बनेगा ए तीन जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर से प्रभावी हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। क्वेश्चन नंबर तैतीस, छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जब ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया उस समय 1 दिसंबर 2002 को भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री थे, क्रम से बताइए कौन थे? ए अटल बिहारी वाजपेयी और के आर नारायणन, बी अंशुमान सिंह और अशोक गहलोत, सी डॉक्टर मनमोहन सिंह और Pratibha Patil, D doctor APJ Abdul Kalam और अटल बिहारी वाजपेयी। बताओ साथियों 2002 की बात बतानी है। इसका आंसर होगा D doctor APJ Abdul Kalam और अटल बिहारी वाजपेयी थे। एक दिसंबर 2002 को जब छियासीवां संविधान संशोधन विधेयक पारित हुआ था उस समय राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, हमारी सामाजिक सांस्कृतिक गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसको उसका परिरक्षण करे, ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? तो ध्यान देना इसमें ऑप्शन है ए चौथा, बी पांचवा, सी छठा, डी सातवां। बताओ प्यारे विद्यार्थियों इसका आंसर क्या होगा? आ रहे ना मजे आज क्वेश्चन करके, है ना वेरी मोस्ट प्रश्नोत्तरी आज वाले। इसका आंसर बनेगा सी छठा है। ध्यान देना, संस्कृति का छक्का, संस्कृत छठी कक्षा से पढ़ते हैं, तैयार करो ट्रिक और ये अनुच्छेद भी तैयार कर लेना अच्छे। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्न में से गलत कथन है। एक नंबर है सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए जिसका गठन उन्नीस सौ पिचहत्तर में हुआ। दो नंबर सरदार स्वर्ण सिंह समिति सिफारिश पर ही बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर किया गया भारतीय संविधान में। तीन नंबर सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने आठ मूल कर्तव्य तथा कर अदायगी भी मूल कर्तव्य होना चाहिए का सुझाव दिया था। चार नंबर सरदार स्वर्ण सिंह समिति में S S Ray, A R Atulya और सी एफ स्टीफन भी सदस्य थे। पांच नंबर सरदार स्वर्ण सिंह उस समय उन्नीस सौ पिछहत्तर छिहत्तर में मोरारजी देसाई सरकार में रक्षा मंत्री पद पे थे। बताओ अब ऑप्शन ए केवल चार और पांच गलत है, बी केवल दो और पांच गलत है, सी केवल तीन और पांच गलत है, डी केवल पांच गलत है। निम्न में से गलत कथन बताना है, पढ़ो अच्छी तरीके से और उसके बाद में आंसर बताओ साथियों। इसका आंसर होगा डी केवल पांच। सरदार स्वर्ण सिंह उस समय उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में मोरारजी देसाई नहीं, इंदिरा गांधी सरकार में रक्षा मंत्री नहीं, विदेश मंत्री थे। नोट कर लो, ऊपर वाली चारों बातें सही है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर के समय राजस्थान के राज्यपाल और मुख्यमंत्री थे। ए सरदार हुकम सिंह और मोहनलाल सुखाड़िया, बी सरदार हुकम सिंह और हरिदेव जोशी, सी सरदार जोगिंद्र सिंह और हरिदेव जोशी, डी सरदार संपूर्णानंद और मोहनलाल सुखाड़िया। बताओ बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के समय हमारे मारो राजस्थान के राज्यपाल और मुख्यमंत्री कौन थे, क्रम से बता दो साथियों। ऐसे क्वेश्चन अब निकलने की संभावना है, तैयार कर लो। इसका आंसर होगा सी, सरदार जोगेंद्र सिंह और हरिदेव जोशी। उस समय राजस्थान के राज्यपाल तो थे सरदार जोगेंद्र सिंह और मुख्यमंत्री थे हरिदेव जोशी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव है, रक्षा करें और उनका उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें, ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए पांचवा, बी छठा, सी सातवां, डी आठवां। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी, है ना मजेदार, रोचक और गजब है। बता दो आपका मूल्यांकन तो हो रहा है ना। ये सभी क्वेश्चन आए हुए हैं पेपर में और आगामी पूछे भी जा सकते, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। इसका आंसर बनेगा सी सातवां, पर्यावरण की रक्षा ग्रीन सातवां। गौर करो साथियों, अति महत्वपूर्ण, सातों दिन अनुच्छेद भी तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, भारतीय नागरिक का ग्यारहवां मूल कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 की किस धारा के द्वारा अंतर्स्थापित किया गया जो 1 अप्रैल 2010 से लागू या प्रभावी हुआ? ए धारा दो द्वारा, बी धारा तीन द्वारा, सी धारा चार द्वारा, डी धारा पांच द्वारा। बताओ कौन सी धारा थी? किसी के पैरों में गिरकर कामयाबी हासिल करना। बताओ प्यारे विद्यार्थियों इसका आंसर क्या होगा। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 कब प्रभावी हुआ? 1 अप्रैल 2010 से हुआ था। वो धारा बता दो साथियों। इसका आंसर बनेगा सी धारा चार द्वारा। गौर करो, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकता है। उस समय पेपर में नानी याद आ जाएगी अगर तैयार नहीं करोगे तो। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, मूल कर्तव्य से संबंधित सही कथन है। एक नंबर नैतिकता के सिद्धांतों का पालन करना, दो नंबर भारत की एकता, अखंडता और संप्रभुता को बनाए रखना, तीन नंबर हमारी सामाजिक संस्कृति की समृद्ध विरासत का आदर करना और बनाए रखना, चार नंबर सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना व हिंसा का परित्याग करना। अब बताओ सही कथन बताने हैं प्यारे विद्यार्थियों, इसको भी अच्छी प्रकार से पढ़ा करो। ए एक दो तीन चार चारों ही, बी दो तीन चार, सी एक दो तीन, डी में है एक तीन चार। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, देखो कई ए बताएंगे क्योंकि सर बार बार कहते हैं कि मेरा एक ही उद्देश्य से ज्यादा से ज्यादा मैटर आप तक पहुंचाना। नहीं प्यारे विद्यार्थियों, क्वेश्चन को भी तो सही प्रकार से पढ़ो, वो उद्देश्य तो है मेरा, वो एक अलग बात है, लेकिन क्वेश्चन को पढ़ करके भी तो आंसर बता दो। इसका आंसर होगा बी दो तीन चार, पहला नहीं है, नोट कर लो, बी सही होगा, नैतिकता इस सिद्धांत नहीं का।
क्वेश्चन नंबर चालीस, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें, ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए सातवां, बी आठवां, सी नौवां, डी दसवां। बता दो ना प्यारे विद्यार्थियों, इसका आंसर क्या होगा? पांच सेकंड आपके पास है, करो अपना मूल्यांकन। ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझ में तो आवे है ने। इसका आंसर बनेगा बी आठवां, मानव का ठाठ आठ। तैयार करो प्यारे विद्यार्थियों, और ये अनुच्छेद और तैयार कर लेना, अनुच्छेद इक्यावन क का जय होगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, वर्तमान में विश्व के ऐसे दो लोकतांत्रिक देश जिनके संविधान में मूल कर्तव्य वर्णित है, नागरिकों को दे रखे हैं। ए भारत और अमेरिका, बी भारत और सोवियत संघ रूस, सी भारत और जापान, डी भारत और चीन। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, और नोट कर लो। अगला भारतीय राज व्यवस्था का टेस्ट, संविधान का भाग पांच, संघ सरकार, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, पचास क्वेश्चन होंगे, देखना मत भूलना प्यारे विद्यार्थियों, हो जाना तैयार अगले सोमवार को। इसका आंसर होगा सी भारत और जापान। विश्व में वर्तमान में ऐसे दो लोकतांत्रिक देश है जो अपने नागरिकों को मूल कर्तव्य देते हैं, संविधान के अंदर वर्णित है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, नीचे दिए गए कर्तव्य में किन कर्तव्यों को मौलिक कर्तव्य की श्रेणी में रखा गया है? एक नंबर देश की रक्षा करना, दो नंबर आयकर का भुगतान करना, तीन नंबर मिश्रित संस्कृति की मूल्यवान धरोहर को सुरक्षित रखना, चार नंबर जन संपत्ति की रक्षा करना, पांच नंबर अपने धर्म का पालन करना। अब बताओ सही कूट बताइए। ए में है एक दो तीन चार पांच, पांचों ही क्या सही है क्या? बी में एक दो तीन चार, सी में एक तीन चार, डी में एक दो चार पांच। अच्छी प्रकार से क्वेश्चन को पढ़ो और उसके बाद में आंसर बताओ क्या होगा। ऐसे क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से पढ़ा करो प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन समझ पर आधारित होते हैं। जल्दी से हम टप्पा मार देंगे तो गलत हो जाएगा। अच्छी प्रकार से लाइनों को पढ़ो और ये पूछ रहे हैं सही कूट बताइए। बताओ प्यारे विद्यार्थियों इसका आंसर क्या होगा। कैसी लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी, है ना मजेदार? इसका आंसर बनेगा सी एक तीन और चार, दो और पांच नहीं है, ध्यान देना, आयकर वाला भी नहीं है और धर्म वाला भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर तियालीस, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें, ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए पांचवा, बी आठवां, सी नौवां, डी दसवां। बता दो, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें हम, ये हमारा कौन सा मूल कर्तव्य है? वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, बता दो ना प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, ठीक है, मजे आ रहे ना, तो एक बार इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। इसका आंसर बनेगा सी नौवां।
सार्वजनिक संपत्ति नौ ग्रह जब हमारे अनुकूल होंगे तो ही संपत्ति आएगी। तैयार करो ट्रिक, ये अनुच्छेद भी तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, एक अप्रैल 2010 को जब छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 प्रभावी या लागू हुआ, उस समय राजस्थान के राज्यपाल और मुख्यमंत्री थे ए प्रभा राव और वसुंधरा राजे सिंधिया, बी शैलेंद्र कुमार सिंह और वसुंधरा राजे सिंधिया, सी शैलेंद्र कुमार सिंह और अशोक गहलोत, डी प्रभा राव और अशोक गहलोत। बताओ कब की बात है? एक अप्रैल 2010 की बात पूछ रहा है कि उस समय राजस्थान के राज्यपाल, गवर्नर और मुख्यमंत्री सीएम कौन था? बता दो इसका आंसर तो प्यारे विद्यार्थियों। इसका आंसर होगा डी प्रभा राव और अशोक गहलोत। उस समय राजस्थान की राज्यपाल तो थी श्रीमती प्रभा राव और मुख्यमंत्री थे अशोक गहलोत, जो आप देख रहे हो वर्तमान में भी अशोक गहलोत है। क्वेश्चन नंबर 45, निम्न में से एक असत्य कथन है। ए उन्नीस सौ निन्यानवे में नागरिकों के मूल कर्तव्य संबंधी जी एस वर्मा की अध्यक्षता में वर्मा समिति बनाई गई। बी इस समिति ने कुछ मूल कर्तव्यों की पहचान व उसके क्रियान्वयन के लिए कानूनी प्रावधान को लागू करने की व्यवस्था की। सी 9 जनवरी को मूल कर्तव्य दिवस मनाने की भी बात की गई। डी जी जे एस वर्मा, जगदीश शरण वर्मा सर्वोच्च न्यायालय के 27वें मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके उन्नीस सौ सत्तानवे में। बताओ एक असत्य कथन है, तीन सही है, एक गलत है, गलत कौन सा है वो बता दो प्यारे विद्यार्थियों, इसका मूल्यांकन करो। मेरा एक ही उद्देश्य से ज्यादा से ज्यादा मैटर आप तक पहुंचाना, तैयार करना आपका काम है। गौर करो प्यारे विद्यार्थियों, मेहनत ज्यादा, सफल इरादा, पक्का वादा करो अपने साथ, तब सफल हो जाओगे। इसका आंसर होगा सी, 9 जनवरी को मूल कर्तव्य दिवस मनाने की भी बात की गई। ना जी ना, 3 जनवरी होगा, 9 जनवरी नहीं, क्योंकि 3 जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को हमारे मूल कर्तव्य प्रभावी हुए, लागू हुए थे। क्वेश्चन नंबर 46, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धियों की नई ऊंचाइयों को छू ले। ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य? ए आठवां, बी नौवां, सी दसवां, डी सातवां। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधि वाला कौन सा मूल कर्तव्य है हमारा? आपने 11 मूल कर्तव्य तैयार किए होंगे, ऐसे क्वेश्चन आएंगे और इनके अनुच्छेद तैयार कर लेना। बस पेपर सेटर के पास यही ऑप्शन बचे हैं कि वो क्वेश्चन इनसे बनाए, इसलिए हमारे को पहले ही तैयार रहना है साथियों। इसका आंसर होगा सी दसवां, उत्कर्ष प्रदर्शन, बट्टा में से बट्टा, 10 में से 10, गौर करो साथियों, और ये अनुच्छेद तो तैयार करना ही है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्न से भारतीय नागरिक के मूल कर्तव्य की विशेषता नहीं है। ए, मूल अधिकारों की तरह मूल कर्तव्य गैर न्यायोचित है। बी, इनमें कुछ नैतिक कर्तव्य हैं तो कुछ नागरिक कर्तव्य हैं। सी, ये मूलतः भारतीय जीवन पद्धति, परंपरा, धर्म से संबंधित है। डी, मूल कर्तव्य केवल नागरिकों के लिए है, ना कि विदेशियों के लिए। बताओ कौन सी विशेषता नहीं है, इनकी विशेषता भी तैयार कर लेना, बड़े लेवल के कंपटीशनों में ऐसा क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। इसका आंसर बनेगा ए, मूल अधिकारों की तरह मूल कर्तव्य गैर न्यायोचित है। ना जी ना, न्यायोचित नहीं है, ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, ध्यान दो। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्न में से असंगत है, ये बताओ प्यारे विद्यार्थियों, पढ़ो अच्छी तरीके से और उसके बाद में आंसर बताओ। एक तरफ मूल कर्तव्य, एक तरफ अनुच्छेद में क्रम दिया गया, जैसे कि ए देश की रक्षा करे अनुच्छेद इक्यावन के घ में होगा, या फिर सी कह सकते हो छोटी, पढ़ो इसको अच्छी तरीके से। बी में सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे अनुच्छेद इक्यावन क झ होगा। सी प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करे अनुच्छेद इक्यावन क जय होगा। उसके बाद में डी में समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे अनुच्छेद इक्यावन क अड़े होगा। बताओ प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पे वो अंग्रेजी वाली आपकी ट्रिक है वो काम आ सकती है, करो इसका मूल्यांकन, बताओ इसका आंसर क्या होगा, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन भी बन सकते हैं, नोट कर लो। इसका आंसर होगा सी, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करे अनुच्छेद इक्यावन का ए एच जे होगा, नहीं जी होगा। नोट करो साथियों, ग्रीन पर्यावरण ऐसे नोट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर उनचास, जो माता पिता या संरक्षक हो वह छह से चौदह वर्ष के बीच की आयु के यथास्थिति, जैसी उनकी स्थिति है, अपने बच्चे अथवा प्रतिपाल्य को शिक्षा प्राप्त करने के अवसर प्रदान करेगा। ये भारतीय नागरिक का कौन सा मूल कर्तव्य है? ए दसवां, बी ग्यारहवां, सी नौवां, डी आठवां। ये तो बता ही दोगे सर, वो तो बहुत ही इजी है। देखो प्यारे विद्यार्थी जल्दी जल्दी बता रहे हैं। हाँ वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वाह कितना अच्छा उत्तर बताया है, बहुत बहुत धन्यवाद है आपको, वेरी गुड वेरी गुड। हाँ साथियों, इसका आंसर बनेगा बी, ग्यारहवां ही है। ये तो देखो सभी के तैयार था, और ये अनुच्छेद भी तैयार कर लेना, इक्यावन क या एक के और ट, ये साथ में तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर पचास अंतिम है, पढ़ो और इसका आंसर बताओ प्यारे विद्यार्थियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। बता दो कैसे लगे आज वाले क्वेश्चन, है ना इंटरेस्टिंग, रोचक और मजेदार, मजे आ गए ना, कह दो वाह सर मजे आ गए। भारतीय संविधान में वर्णित मूल या मौलिक कर्तव्य से संबंधित कथनों में सत्य कथन बताना है। एक नंबर है, इनका स्रोत सोवियत संघ रूस का संविधान है क्योंकि ये पूर्व सोवियत संघ रूस के संविधान से लिए गए हैं। दो नंबर, ये न्याय और वाद योग्य नहीं है, अवाद योग्य, इनके उल्लंघन पर संसद सजा या दंड दे सकती है। तीन नंबर, इनकी प्रकृति सकारात्मक है, अच्छी बातें पर इन पर कोई प्रतिबंध नहीं है, ये वैयक्तिक नैतिक आदेश है। चार नंबर, ये नागरिकों के लिए बाध्यकारी है, इन्हें कानूनी अनुशक्ति प्राप्त है, ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय है। पांच नंबर, ये आदर्श और ऐच्छिक विधियां हैं, इनका संबंध केवल नागरिकों से है, आपातकाल के समय इन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब बताओ प्यारे विद्यार्थियों, ए एक दो तीन चार पांच सत्य बताना है, गौर कर लो इस बात पे। बी में एक दो तीन चार, सी में एक दो तीन पाँच, डी में दो तीन चार पाँच। देखो कई प्यारे विद्यार्थी तो सोचते होंगे ए होगा, क्योंकि सर का यही तो कहते हैं बार बार कि मेरा उद्देश्य यही है ज्यादा से ज्यादा मैटर पहुंचाना, तो पांचों ही बात तो सही होगी, बस आपने तक पहुंचाना चाहते हैं। इन्हें तैयार कर लेना। चार सही है लेकिन एक गलत हो सकती है, दो गलत हो सकती है, तीन सही हो सकती है। बता दो प्यारे विद्यार्थियों इसमें कौन सा ऑप्शन बनेगा, और इस क्वेश्चन को तैयार जरूर कर लेना, बहुत कुछ मैटर है इसमें। इसका आंसर बनेगा सी, एक दो तीन पांच। चार नंबर नहीं है, ये नागरिकों के लिए बाध्यकारी है ना जी नहीं, बाध्यकारी नहीं है। इन्हें कानूनी शक्ति प्राप्त है ना जी नहीं है। ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय है नहीं, नहीं लग जाएगा तीनों में। और चारों बातें सही है और नोट भी कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं। ये आपके सामने अति महत्वपूर्ण नोट्स है, मूल या मौलिक कर्तव्यों से संबंधित फंडामेंटल राइट्स, उनकी भूमिका, पृष्ठभूमि और उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इन्हें अपनी नोटबुक में नोट कर लेना। और मूल कर्तव्यों की विशेषता भी दी गई है चार, इन्हें भी तैयार कर लेना साथियों, वेरी वेरी मोस्ट है। और ये है आपके सामने हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य क्रम से और शब्द से जो बैरक एक्ट में दे रखा है संविधान में, टू कॉपी है उनकी, इसी तरीके से लैंग्वेज में आ सकते इन्हें तैयार कर लेना क्रम से और शब्द से, और अनुच्छेद तैयार करना तो मत भूलना प्यारे विद्यार्थियों, अति महत्वपूर्ण है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों और प्यारे दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। आपने अपना कीमती समय निकाल कर ये वीडियो देखा, उसके लिए आपका बहुत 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 आभार और बहुत धन्यवाद। और अगला हमारा Indian polity test series number उन्नीस होगा, जो कि अगला भारतीय राज्य व्यवस्था टेस्ट टॉपिक भारतीय संविधान भाग पाँच संघ सरकार होगा। इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बीस सोमवार सुबह दस बजे हो जाना तैयार। लेकिन उससे पहले Rajasthan history test series number आठ अगला इतिहास टेस्ट टॉपिक होगा राजस्थान के इतिहास में बीकानेर का राठौड़ राजवंश, बीकानेर का राठौड़ राजवंश, जो कि सोलह दिसंबर दो हज़ार बीस बुधवार सुबह दस बजे। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, और हमारी ये टेस्ट सीरीज जो भारतीय राजव्यवस्था और राजस्थान के इतिहास की है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन करवाओ अपने दोस्तों से। प्यारे विद्यार्थियों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक पहुंचाओ। प्यारे विद्यार्थियों, जो मैं बार-बार कहता हूं, जिंदगी में इतने व्यस्त हो जाओ कि उदास होने का वक्त ना मिले। शक्ति ही जीवन है। तैयार हो जाओ प्यारे विद्यार्थियों, कदम दर कदम बढ़ाए जा ज्ञान के दीप जलाए जा प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि तुम्हारे अंदर वो हौसला, जज्बा, जुनून है जो आप अपनी सफलता को प्राप्त कर सकते हो, मंजिल को प्राप्त कर सकते हो। सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे प्यारे विद्यार्थियों? इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा सीखो, नॉलेज बढ़ाओ और अपनी मेहनत को इतनी ज़्यादा कर दो कि सफलता आपके कदम चूमे। गौर करो प्यारे विद्यार्थियों। तो बता दो आज वाला वीडियो कैसा लगा और आपके 50 में से कितने क्वेश्चन सही हुए बता दो। वाह सर मजे आ गए, सही कह रहे हो ना, यही तो कह रहे हो ना आप। ओके, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।